नमस्कार मेरे प्यारे भाईयो भेनो मैं फिर आगया हूँ एक बहुत ही इंट्रस्टिंग टॉपिक को लेके जो डेली का आईरन पिलर है इसके बारे में हम बात करेंगे क्या वो पहले से वहीं पे स्थित था जहां पे अभी है और क्या पुराने जमानी की मेटलर्जी इतनी अच्छी थी कि अभी तक उसमें कोरोजन नहीं हो रहा है अगर नहीं हो रहा है क्या दिल्ली के मौसम का कोई ऐसा उसमें रोल है कि जिसकी वज़े से वो कोरोड नहीं हो रहा है साइंटिफिक चीजों को आपके सामने लाना उनको अच्छी तरह explain करना यही इस चैनल का मेन मोटिव है तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को तो आए सबसे पहले कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट जान लेते हैं इस आइरन पिलर के बारे में तो यह डेली में स्थिध है यह सबको पता है सोला सौ साल पुराना है और तब भी खड़ा हुआ है बिना किसी कोरोजन के छे टन इसके अंदर जो रॉट आइरन है 99.9% प्यॉर आइरन लगा हुआ है इस पिलर के अंदर डिफरेंट डिफरेंट ब्लॉक्स को काट के फिर एक साथ वेल्ड करके इसको बनाया गया था और ऐसा माना जाता है कि यह सांची जो मद्यप्रदेश में जंगा है वहाँ पे बनाया गया था इनीशली जो कि हमको पता चलता है इसके उपर जो लिखे हुए छे लाइन्स है संस्कृत में उनके उपर चंदरा लिखा गया है और इसको माना जाता है कि चंदरा गुप्ता टू को यह इंडिकेट करता है यह सिंबल और बारा सो तेतिस में इस पिलोर को इसकी करन्ट लोकेशन पे लाया गया था और काफी ज़्यादा फेमस है यह लोग काफी ज़्यादा लोग आते है इसको देखने के लिए यह दिल्ली के कुतुब कॉम्पलेक्स में अभी स्थित है तो शुरू करते हैं बहुत ही इंटरस्टिंग फैक्ट के साथ कि वाइ इट इस नॉट रस्टिंग क्यों ये रस्ट नहीं हो रहा है क्या रीजन है क्या कुछ स्पेशल मेट्रियल इसमें लगाया गया था पुराने जमाने में क्या इंडियन मेटलर्जी पुराने जमाने में इतनी ज़ादा एड़वांस थी तो recently काफी studies हुई है उसमें से दो studies मैंने आपको यहाँ पर दिखाई है एक आर बालव सुब्रमन्यम जी ने जो IIT कानपूर के प्रोफेसर है उन्होंने काफी अच्छा इसके उपर corrosion science general में paper लिखा है उसके बाद दूसरी study है जो मुदली जी ने लिखी है phosphorus था उनको जो मिला phosphorus की वज़े से इसके अंदर corrosion resistance डवलब हो गया तो चलिए पता करते हैं कि phosphorus आया कहां से तो अगर हम लोग पुराने जमाने की steel making और अभी की जो steel making process है उसके अंदर का difference देखे तो अभी के जमाने में blast furnace में क्या करते हैं limestone डालते हैं उसके बाद उसको ore को उसके साथ high temperature पे heat करते हैं तो उसमें क्या होता है कि जो slag होता है उसमें ज़ादाता phosphorus आपका निकल जाता है जो आज कल की iron making process है blast furnace के अंदर पुराने जमाने में वो direct coal को mix कर देते iron ore के साथ और normally उसको निकाल लेते थे purify नहीं करते थे तो जितना भी slack content है जितने भी un-purified particles है वो अंदर ही रह जाते थे और ये लोग इसको solidify करके फिर उसको hammer करते थे hammer करने से क्या होता था जो अंदर की impurities है वो बाहर की तरफ push होती थी जो phosphorus भी एक impurity मानी जाती है steel में तो वो बाहर की तरफ push होती थी और बाहर एक layer बना लेती थी तो ये बहुत बड़ा एक reason है कि वो corrosion resistant है अभी तक हमारा जो iron pillar है बट ये phosphorus बाहर आने से हुआ क्या क्या हो गया कि इस phosphorus ने पूरी की पूरी corrosion chemistry बदल के रख दी तो ये बाले शुबर मन्यम जी का paper है उन्होंने explain किया है जो phosphorus है iron के साथ मिलके iron phosphate के crystal बना लेता है just metal के just उपर और इसकी वज़ा से जो diffusion है iron का बाहर की तरफ क्योंकि ये crystalline layer है जो की बहुत non-porous होती है इसकी वज़ा से अंदर का जो iron है वो बाहर easily जा नहीं पाता और बाहर का moisture अंदर नहीं आ पाता तो अब इसमें हम लोग ये सोचेंगे कि इसमें डेली के climate को भी बोला जाता है कि बही डेली के climate की वज़े से भी ये corrosion नहीं हो रहा है तो डेली का climate का इसमें ये roll है कि जो dry और wet season जो डेली में बहुत extreme होते हैं तो जिसकी वज़े से जो उपर एक और protective layer बन जाती है जो iron hydroxide कहते है जिसको उसके उपर फिर hematite, magnetite जो कि iron oxide की normal है इनकी porosity काफी कम होती है और basically iron hydrogen phosphate की बनने की वज़े से इसके अंदर ज़्यादा तर moisture जा नहीं पाता है और metal काफी दिनों तक secure रहता है इसका corrosion rate बहुत ही ज़्यादा low है, बहुत ही ज़्यादा कम है इस material का तो अब लोग के दिमाग में इस हवाल आ रहा होगा कि हम लोग इसको आज कल के उसमें use क्यों नहीं करते तो आज कल हम लोग इस चीज़ को use कर सकते है specifically corrosion resistant एक बहुत बड़ी problem नहीं है आज कल की steel making में steel की strength को भी देखा जाता है steel की जो bending strength है जो crack propagation properties है उन सब को भी देखा जाता है तो अगर आप सिर्फ एक ऐसा material बनाना चाते है जो की shove के लिए है तो उसके अंदर आप ये technique बहुत easily use कर सकते है corrosion को रोकने के लिए तो यही सारे interesting facts थे जिसकी वज़े से हमारा iron pillar अभी तक rust नहीं कर रहा है आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज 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 एक like एक subscribe तब तक के लिए अपना ध्यान रखे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेक केर एंड गुडबाई